तो कैसे हैं आप सबी लोग? आशा करता हूँ कि सेफ होंगे, स्वास्त होंगे? Happy Diwali to all of you! लिपावली की शुब कामना हैं आप सबी को. प्लीज अपना ध्यान लगीगा अगर पटाके वेगरा फोड रहे हैं तो. जैसा कि इस thumbnail के अंदर mention है कि क्या हम PS Now की services इंडिया में यूज़ कर सकते हैं, क्या हमें VPN की जुरुत है या नहीं है, ये इस वीडियो के end तक आपको पता चल जाएगा. दूसरी बात मैं ये वीडियो किसलिए बना रहा हूँ उसका purpose यह है, क्योंकि Xbox के जो game passes है, वो बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर रहे हैं, क्योंकि इंडिया में लोग games इतनी महंगी नहीं खरीज सकते हैं, और खरीबना चाहेंगे भी नहीं, शायद मैं भी नहीं करीबत तो क्या हम PS Now को यूज करते हुए उन games को जो भी PS Now के उपर games है, जैसे कि Last of Us 2 है, Red Redemption 2 है, जो RDR 2 है हमारी, उसकी remastered होने वाली, वो definitely इसके उपर भी आएगी PS Now में, अभी नहीं आएगी, तो जब भी आएगी, तो यह टाइम बात के बात PS Now के उपर आजाती है, तो क्या ह हम उन games को डाउनलोड करके इंडिया में खेल सकते हैं, क्या हम उनकी पूरी services यूज कर सकते हैं, एक वीडियो के अंदर यह सब कुछ कवर करना easy नहीं है, क्योंकि account creation, जो कि यह वीडियो है, थोड़ी सी लंबी है, तो इसको बिना skip करें देख लेजेगा, क्योंकि कोई भी सेकिंड वीडियो के अंदर cover करूँगा, इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ account से related बात करेंगे, तो वीडियो को लंबा ना करते हुए, इस वीडियो को जल्दी दे शुरू करते हैं, तो चलते हैं अपनी laptop की screen पर आ गए हैं, और हमने sony playstation की website को लिए है, वहाँ पर हमें account create क क्लिक करेंगे, new account बनाएंगे, create new account पर क्लिक करेंगे, create पर क्लिक करेंगे, date of birth आप डाल सकते हैं, और at least 18 years से उपर वाली ही डालगा, ज्यादा बेटर कोई issues नहीं रहेंगे, next पर क्लिक करेंगे, और यहां country में ध्यान से United States की select करना है, और language English ही रहने देना है, next पर क्लिक करा, email ID आप कोई भी चूज कर सकते हैं, जो आप अपनी मर्जी से बना सकते हैं, वो Gmail अकाउंट अलड़ी बना हो आना चाहिए, क्योंकि उस पर mail जाएगी, so मैंने इस टेस्टिंग के लिए PSNOW करके ID बनाई है, और password के अंदर ध्यान रखना, letter, character, और numbers के बीच में से कोई दो definitely use करना और 8-digit का password होना जरूरी है, next पे click किया हमने, city के अंदर मैंने Los Angeles लिया है, तो आप वो same ले सकते हैं, या आप कोई और भी ले सकते हैं, तो हमने Los Angeles डाल दिया है, state उसे California पढ़ता है, बाट आप इसको Google कर सकता है, अगर आप को city चेंज कर रहे हैं, और Google पे हम random address सर्च कर सकते हैं, और basically हमें वहां का postal code चाहिए होता है, यह हमारे जैसे इंडिया में PIN code होता है, तो यह random address आप देख सकते हैं, ऐसे डूंच सकते हैं, और उसके अंदर postal code भी होगा, जैसे कि अगर Los Angeles का डाल रहे हैं, तो यहां से copy किया है, और यहां पेस्ट कर दूँग और next पे click करेंगे, अब आप जो IDPS now पर बनाने वाले हैं, वो आप यहां से भी select कर सकते हैं, या अप अपनी भी बना सकते हैं, रफ्रेश कर के भी इंके और suggestions ले सकते हैं, और name में आप अपना डाल सकते हैं, last name भी, so next, इसको tick कर दीजेग, पढ़ना चाहिए तो आप पढ update account, usually हम पढ़ते नहीं हैं, और यहां के पर click करेंगे, एक mail चला गया होगा, आपके उस email पर जो starting में हमने डाला था, और हमें account verify करना होगा, तो update के लिए यहां पर next पर click करेंगे, confirm करेंगे, basically अब जाएगा, जैसे ही, अब update पर click करते हैं, तो एक email रेसीव होता है आपको, जाके आपने उस, आप नीचा ID देख सकते हैं, आपकी वो ही डली है, चेक कर सकते हैं, अगर कुछ घलट डला है, तो आप change कर सकते हैं, दुबारा बना सकते हैं, तो यह account पर जाएंगे, हम इसको verify करेंगे यहां से, verify now, यह यहां पर आ गया है, कि आपका account verify हो गया है, यानि कि आपका successfully account create हो गया, US address वाला, और इस पर already verified पर click करेंगे, अगर एक बार ना हो, तो आप 2-3 बार click कर दीजेगा, यह आपको redirect कर देगा, दूसरे page पर, जैसे कि आप देख सकते हैं, अब profile पर आपको change करना चाहें, वह आपकी मर्जी है, और हमें basically इस वीडियो के अंदर आपको यह बताने, कैसे आप codes यूज करके, इंडिया में PS9 यूज कर सकते हैं, so redeem code पर ही हमें काम है सारा, तो हम उसीबर चलेंगे, अब मैं आपको कुछ sites बताऊंगा, जो सबसे best हैं और सबसे best चीज जो है, इस पर price भी सबसे कम मिलता है, बट मैं आपको 3 sites जो main है, उनको खोल के दिखाऊंगा, और उस पर आपको price का difference भी दिखाऊंगा, तो आप समझ जाएंगे, आप यह देख सकते हैं, यहाँ पर secure and full support दिखाए 24 hours, so हम search में डालेंगे PlayStation Now, यह नीचे ज जो इंडिया का message लिखा हूँ एरिजन में, तो आप इसको ignore करके सारी games पर क्लिक कर देना, और यह सब ही देखिया, flags लगे हूँ है, उस country के हिसाब से हैं, अगर आप दूसरी country में रहते हैं और यह वीडियो देख रहे हैं, तो आप उसके हिसाब से सेम प्रोसेस कर सकते हैं हमने यूस का डाला है, तो हम यूस के लिए ही codes बाय करेंगे, यह आप देख सकते हैं, यह 3 months का जो subscription है, वो है 1660 रुपे में, मैं round figures में amount बता रहा हूँ आपको, तो easy रहेगा, बागी screen पर तो आप देखी रहे हैं, और 12th month की subscription है, 3630 रुपे में, तो मैं अभी आपको वही दिखा रहा हूँ, आप इस page पे redirect हो जाएंगे, इसमें आपका basically buy now और paypal का option आ रहा है, अगर आप देख सकते हैं, यह amount है, और buy now और यह रा PayPal का option, PayPal से ही मैंने pay कर रहा है, तो आप account बना सकते हैं, बहुत easy है, तो अभी हम दूसरी sites पे जा रहे हैं, G2A, उस पे playstation now search सकते हैं, United States के लिए, तो यहां पर आप price देख सकते हैं, United States देखिए, आप लिखा हुए, 11 dollars का है, 1 month का, और 60 dollars का है, 12 month का, तो अभी हम Google पे current rate चेक कर लेदे हैं, तो उसके हिसाब से price बन रहा है, लगबग 4400 रुपीस, और वहां पर था 3600 something, so price difference के लिए आप समझ सकते है कि कितना फर्क है, और यह देखिए, यहां पर है 3630 रुपीस, और वहां पर था more than 4000 रुपीस, लगबग आपको 7800 रुपे का difference दिख रहा है, यहां पर, तो आप हम तीसरी साइट्स पे गए हैं, जिए उसका नम है playasia.com, उसके ओपर हमने United States का search कर लेंगे, basically, बड़ा easy रहे तो प्लीज आप prices चेक कर सकते हैं, prices vary कर सकते हैं, जिस साइट पर आपको अच्छे price मिलें, आप buy कर सकते हैं, लेकिन cd keys पर यह है कि payment और process जो है, वो smooth है, अब आप यहां देख रहे हैं, 5303 रुपे की मिल रही है, तो सबसे best cd keys का ही amount आप देख सकते है, 3630 रुपे, और इसको buy आप कैसे भी कर सकता है, buy now पर भी options आएंगी, बट मेरे पस PayPal का account है, तो मैं PayPal से ही, मैंने pay किया है इसको, तो payment का तो मैं आपको नहीं दिखा पाऊंगा, लेकिन यह है कि process जो है, वो आप easily कर सकते हैं, यह आप continue करके, So guys, यह सब आपके उपर depend करता है, यह तीन जो sites हैं, या फिर आपको गई और से code मिलता है, बहुत से sites है, PS Now की subscription लेने के लिए, आप वहाँ से check कर सकते हैं, जहां से आपको सही price मिले और आपको trust हो, कि उस sites पे आपको दिक्कत नहीं होगी payment की, और genuine है, तो आप उससे code ले स सकते हैं, वो code आपको mail पर send करते हैं, और वो codes कहां डलेंगे, और कहां पर आपकी activation होगी, यह मैं आपको दिखा लेता हूँ, redeem codes पर जाएंगे हम, यह हमारा वोई account है, जो हमने create किया था, code कहीं से भी आप buy कर सकते हैं, बट मेरे सबसे CD की सबसे better है, और सबसे सस्ता price देते हैं, मतलब सबसे अच्छा price मिलेगा आपको वहाँ पर, और आगर आप देख रहे हैं, तो web dress के अंदर dash iron लिखा है, वो इडिया में चल रहा है, इसके कोई issue नहीं है, तो इसको मत सुचे आप, इसने time कि, दुबारा click कर देता हूँ, एक बार, यह देखिए, यह जो 12 digit का code आपको आएगा, buy करने के बाद, उसे हमें यहाँ डातना है, और फिर इस account के ओपर, PS9 active हो जाएगा, उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ, यह जो मेरा inbox है, यहाँ पर ही मैं अपने original email ID वाला ही login करना पड़ेगा, मुझे, और वहाँ से आपको दिखाना पड़ेगा, बाट मैं वहाँ से mail forward कर देता हूँ, इस account के ओपर, ताकि मैं आपको दिखा सको, कोड कैसे आता है, रिसीट कैसे आती है, उसकी invoice कैसे आता है, बेसिकली, सो मैं आपको वह दिखा देता हूँ, यह तो वह है जो पेमेंट का है, पेमेंट करने के बाद, आपको एक email रिसीव होता है, आपके original उस पर, यह मैंने forward कर दी है, बेसिकली, वहां से मैं इसको नाम को और अपने address को बलर कर दी है, यह मैंने 13 July को लिया था, तो मैं इसको तब से use कर रहा हूँ, यह आपका amount आ गया है, convert होके, तो आप basically वहां से code लेंगे, और उस पर जब जाएंगे, आप click करेंगे, तो यहाँ पर get code पर click करने के बाद, आपको यह code मिलेगा, तो यह 12 digit का जो code है, आप इसको single single करके copy कर सकते हैं, विकोज इसमें dash ढ़ला है, तो dash copy नहीं होता है, तो यह एक-एक करके हम उसको copy करेंगे, code को मैंने थोड़ा सा blur कर दिया, तो ताकि इसके कोई misuse नहीं हो सके, तो basically हम इसको तीनों को डालने के बाद, code को डालने के बाद, next पर click कर देंगे, यह already redeem हो चुका है, तो इसलिए नहीं दिखा रहा है, तो इसको आप दुबारा यूज नहीं कर सकते हैं, तो जाइस कैसी लगी आपको वीडियो आशा करता हूँ कि आपने पूरी वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो इसको बिना skip करें, दुबारा देख लीजिए, और आपको यह पता चल गया है कि अगाउंट कैसे create करना है और कैसे codes buy करने हैं, और कहां से buy करने हैं, कहां सबसे सस्ते codes मिल रहे हैं, और आप कहीं और भी देख सकते हैं, कि जहांसे भी आपको codes मिलें, वो 12-digit code आपको डालना है और इसको activate करना है, बिने किसी VPN के तो सांसे वीडियो के अंदर हम यूज़ करेंगे इस Services को और आपको बताओंगा कि आप कौन कौन सी PSNOW की Services यूज़ कर सकते है इंडिया में और कौन कौन सी नहीं कर सकते, क्या ये PS Plus से बेटर है, क्या ये PS Plus से बेटर नहीं है तोस बारे में बात करेंगा बब सेक्ड़ वीडियो के अंदर ये वीडियो अलड़ी बहुत लंभी हो चुछ है तो प्लीज सबस्क्राइब like और share जरू कर देना अपने दोस्तों के साथ मैं इस services को use कर रहा हूँ मैं repeat कर रहा हूँ मैं इस services को use कर रहा हूँ thank you, take care, bye bye